हम कर रहे हैं इलेवेंथ होम साइंस का चैप्टर नंबर फाइव, कपड़े हमारे आसपास। पिछले वीडियोस में हमने बात की थी सूत की प्रोसेसिंग की और हमने बात की थी फैब्रिक प्रोडक्शन की, यानी कपड़े का उत्पादन किस तरह से किया जाता है। उसमें हमने अलग अलग तरह के प्रोसीजर्स की बात की थी। उसमें सबसे पहले नंबर पर हमने बात की थी बुनाई की। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे बुनाई की। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, बुनाई जो है वस्त्र कला का सबसे पुराना रूप है। इसका उपयोग आरंभ में चटाइयाँ और टोकरियाँ बनाने के लिए किया जाता था। देखिए, बहुत पुराने, बहुत लंबे समय से ये चला आ रहा है। बुनाई है, उसमें क्या किया जाता था, पहले जो चटाइयाँ बनाई जाती थी, जो टोकरियाँ बनाई जाती थी, उसके लिए इसका प्रयोग किया जाता था। आपने देखा होगा आज भी कई गाँवों में जब चटाइयाँ या टोकरियाँ बनाई जाती है, उसमें जो प्रोसीजर इस्तेमाल किया जाता है उसी को हम कहते हैं बुनाई। देखिए, बुने हुए कपड़े में सूत के दो सेटों का उपयोग किया जाता है, जिन्हें समकोण में एक दूसरे में अंतर्ग्रथित यानी इंटरलेस्ड कर दिया जाता है, ताकि एक सुसंहत, सुसंहत यानी कि एक कॉम्पैक्ट निर्माण किया जा सके। क्या किया जाता है, दो सेट होते हैं, है ना, जिसे समकोण पर यानी कि 90 डिग्री के एंगल पर इनको आपस में इंटरलेस किया जाता है ताकि एक कॉम्पैक्ट संरचना बनाई जा सके, और इसे करघा मशीनों पर किया जाता है। देखिए, जब बहुत पुराने समय की हम बात करें तब करघा मशीनें, जिसे हम कहते हैं लूम, तब नहीं थी। तब क्या किया जाता था, हाथ से ही ये सब किया जाता था। धीरे धीरे जो टेक्निक है वो एडवांस होती गई और आज मार्केट में कपड़ा बनाने के लिए अलग अलग तरह की न्यू टेक्निक्स आ गई हैं और न्यू मशीन्स आ गई हैं। तो क्या किया जाता है, इनको सेट्स को करघा मशीनों पर सेट कर दिया जाता है। सूत के एक सेट को करघे पर लगाया जाता है जो बुने जाने वाले कपड़े की लंबाई और चौड़ाई निर्धारित करता है। अब थोड़ा सा आप ध्यान से समझिए कि जो दो सेट थे उसमें एक सेट कपड़े की लंबाई क्या होगी और चौड़ाई क्या होगी उसको निर्धारित करता है। इसे हम कहते हैं ताना सूत यानी कि वॉप यान। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम्स में लगभग पूछा जाता है कि ताना सूत किसे कहते हैं या वॉप यान कौन सा होता है, कौन सा है हमारा वॉप यान। देखिए, ये डायग्राम आपकी बुक में दिया नहीं हुआ है, आप इसे ध्यान से समझ लीजिए कि हमने जो करघा मशीन है उस पर कपड़े का एक सेट लगाया। सबसे पहले हमने इन सूतों को इस तरह से लगा दिया, ठीक है। तो ये जो है लंबाई वाले, इसे हमने क्या कहा है, ताना सूत। क्योंकि देखिए ये कपड़े की लंबाई को डिसाइड कर रहे हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी लंबाई होगी, और चौड़ाई को भी डिसाइड कर रहे हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी चौड़ाई होगी। तो जो सेट सूत का कपड़े की लंबाई को और चौड़ाई को बता रहा है उसे हम कहेंगे ताना सूत। आप इंग्लिश में भी लर्न कर लीजिए, आपकी बुक में नहीं दिया हुआ, क्योंकि आगे जब हम इसकी पूरी प्रोसीजर करेंगे उसमें हमें बहुत मदद मिलेगी इसको लर्न करने में।
तो बच्चों क्लियर है, ये है हमारा ताना सूत। हमने एक सेट को सूत जो भी हैं उनको लंबाई में इस तरह से लगा लिया। अब हमें फिक्स एक लंबाई, जितनी भी लंबाई हमें लेनी है उस हिसाब से हमने लगा लिया। अब हमें पता है कि कपड़े की लंबाई इतनी होगी और चौड़ाई इतनी होगी, इसे हम कहेंगे ताना सूत यानी कि वार्प यार्न। अब करघे की सहायता से इन सूतों को एक निर्धारित प्रतिबल और समान दूरी पर रखा जाता है। जो हमारी करघा मशीन है उसकी सहायता से ये जो सूत हैं इनको एक इवन जितना भी हमें स्पेस चाहिए वो स्पेस दिया जाता है और निर्धारित प्रतिबल जितनी हमें उस पर बल देने हैं वो फिक्स होता है, वो फिक्स टेंशन और इवन स्पेस पे इन सूतों को रखा जाता है। फिर क्या किया जाता है, दूसरे सूत को जिसे हम क्या कहते हैं पूरक सूत या फिलिंग सूत, है ना, या हम कहते हैं फिलिंग यार्न, उसको कपड़ा बनाने के लिए अंतर्ग्रथित किया जाता है। ये हमारा पहला सूत हो गया। अब हमारा दूसरा सूत देखिए इस तरह से आएगा, इस तरह से ये हमारा दूसरा सूत है, जैसा कि आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, पूरक सूत यानी कि फिलिंग सूत या फिलिंग यार्न। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, वो उसे फिल करने का, उसको भरने का प्रयास कर रहा है संरचना को, इसलिए हम कहते हैं इसे फिलिंग सूत या फिलिंग यार्न। देखिए ये इस तरह से होता है, जैसे ये हमारा हो गया ताना सूत। अब ये यहाँ से जाएगा, फिर इसके नीचे से जाएगा, इसके ऊपर से नहीं जाएगा, इसके नीचे से जाएगा, फिर ऊपर से गया, फिर नीचे से, फिर ऊपर से, इस तरह से ये चलता रहता है, जिसे हम कहते हैं पूरक यान या फिलिंग यान या फिलिंग सूत। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हमारा ये लेसन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको पहले भी बताया है। तो आपको हर वो चीज़ जो मैं बता रही हूँ नोटबुक में नोट करनी है, क्योंकि बहुत सारे वर्ड्स हैं वो आपकी बुक में नहीं दिए हुए हैं। अब हम आगे चलते हैं कि सबसे साधारण अंतर्ग्रथन वह है जब पूरक सूत एकांतर रूप में एक पंक्ति में ताना सूत के ऊपर और नीचे से निकाला जाता है और दूसरी पंक्ति में यह प्रक्रिया उलट हो जाती है। अब आप शब्दों को छोड़िए कि क्या लिखा हुआ है, इसे आप डायरेक्ट प्रैक्टिकल से समझिए कि ये देखिए, ये हमारा ताना सूत है, ठीक है। अब जो फिलिंग सूत होगा, अब हम ये कह रहे हैं कि सबसे साधारण अंतर्ग्रथन, यानी हम पहली एक प्रोसीजर की बात कर रहे हैं कि सबसे इजी जो अंतर्ग्रथन होता है क्या होता है। ये सूत यहाँ से गया, ठीक है, इसके ऊपर है, अब यहाँ इसके ये नीचे से निकला, इसके ऊपर से निकला, यहाँ इसके नीचे से निकला, इसके ऊपर से यहाँ इसके नीचे से। अब जब ये वापस आएगा तो यहाँ पे ऑपोजिट हो जाएगा, यानी अगर यहाँ पर ये इसके ऊपर से निकला है तो यहाँ पर ये इसके नीचे से निकलेगा। अब यहाँ पर अगर ये इसके नीचे से निकला है, यहाँ पर इसके ऊपर से निकलेगा, तो इस तरह से ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरह से ये चलता रहता है। तो ये सबसे साधारण अंतर्ग्रंथन होता है। पूरक जो सूत होता है, यानी जो फिलिंग यान है हमारा, फिलिंग सूत है, उसको ताना सूत की भिन्न संख्या के ऊपर और नीचे एक विनिर्दिष्ट क्रम में निकालकर विभिन्न डिजाइन बनाए जा सकते हैं। तो ये जब ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरह से एक क्रम में चल रहा है तो हम इससे डिज़ाइन अलग-अलग बना सकते हैं। यानी कि कैसे डिज़ाइन बना सकते हैं, हम कुछ स्टेप्स छोड़ भी सकते हैं। जैसे हमने क्या किया, यहाँ से ये जो पूरक सूत चल रहा है, अब हमने दो छोड़ दिए, फिर दो के नीचे से चला गया, तीन छोड़ दिए, चार के नीचे से चला गया। जो डिज़ाइन हमें बनानी है उस हिसाब से ये जो फिलिंग यार्न है वो चलता रहता है। करघे से जुड़े जो डॉबी और जैक्वार्ड हैं, ये कुछ अटैचमेंट्स होते हैं जो कि करघे से जुड़े हुए होते हैं, लूम से जुड़े हुए होते हैं। क्या नाम है? डॉबी और जैक्वार्ड। ये प्रतीकात्मक डिज़ाइन बनाने में भी इनसे सहायता मिलती है। ये अटैचमेंट क्या करते हैं, हमें अलग-अलग तरह के डिज़ाइंस बनाने में हेल्प करते हैं। ताना और पूरक सूत, यानी कि हमारा वॉप यान और फिलिंग यान जो है, इसके लिए अगर हम अलग-अलग रंगों के सूत का उपयोग करते हैं तो ये डिज़ाइन और स्पष्ट हो जाते हैं। देखिए आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं कि जो हमारा ताना सूत है उसके लिए अलग कलर का यूज़ किया गया है और जो हमारा फिलिंग यान है उसके लिए अलग कलर का यूज़ किया गया है। तो जब ये दोनों कलर एक ही होते हैं तो डिज़ाइन क्लियर नहीं होता, और अगर हमें इनको अलग-अलग कलर दे देते हैं हम इनको, तो वो जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है। कुछ डिज़ाइनों में अतिरिक्त सूत का भी उपयोग किया जाता है जो ताना और पूरक सूत के समानांतर यानी पैरेलल चलता है। अब देखिए एक नई चीज़ इसमें सामने आई है कि ये तो हमारे ऑलरेडी चल ही रहे हैं, ये हमारा ताना हो गया और ये हमारा फिलिंग सूत, ये तो चल ही रहे हैं, लेकिन इनके अलावा एक अतिरिक्त सूत का भी प्रयोग किया जाता है, सब में नहीं, कुछ डिजाइन्स में, ठीक है। और फिर जब बुनाई की जाती है तो उसे लूप के रूप में छोड़ दिया जाता है, तो इसे या तो बाद में काट दिया जाता है या फिर ऐसे ही रहने दिया जाता है। यानी इन दोनों के अलावा भी एक पैरेलल धागा और चलेगा, एक समानांतर धागा और चलेगा, जिसे बाद में लूप के रूप में छोड़ दिया जाता है या काट दिया जाता है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है जो हम टाल यूज़ करते हैं नहाने के लिए, जिस भी तौलिए का हम इस्तेमाल करते हैं उसमें आपने देखा होगा उसकी संरचना में कुछ धागे से लटकते रहते हैं। ऐसा क्यों किया जाता है? ताकि उसकी जल सोखने की क्षमता को बढ़ाया जा सके। यही उदाहरण है कि एक जो पैरेलल सूत यानी जो समानांतर सूत चलता रहता है। इसकी बुनावट वैसे ही हो जाती है जैसे हम तौलिए में देखते हैं। जब हम उसको काटते नहीं हैं तो तौलिए जैसी बनावट है, लेकिन वो जो सूत है जो पैरेलल चलता है, अगर हम उसको काट दें तो जो सॉफ्ट एकदम हमारा वेलवेट होता है, मखमल होता है या कॉर्ड्रॉय होता है, उसमें ऐसा होता है जब हम उसको काट देते हैं। यानी अगर उसको नहीं काटा तो कैसा तौलिए जैसा, अगर उसको काट दिया तो बिल्कुल सॉफ्ट वेलवेट जैसा वो कपड़ा हो जाता है। बुने हुए कपड़े में सूत की दिशा को ग्रेन कहा जाता है। देखिए जो कपड़े की डायरेक्शन होती है उसको हम क्या कहते हैं, ग्रेन। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है ग्रेन क्या होता है। तो जो भी हमारा बुना हुआ कपड़ा है उसमें जो कपड़े की डायरेक्शन है उसे हम ग्रेन कहते हैं। और जो ताना सूत है लंबाई की ग्रेन की ओर अथवा किनारे की ओर जाता है। हमने बात की थी ना ताना सूत, ये वाला है ना, ये हमारा ताना सूत है। और जो पूरक सूत है वो चौड़ाई के ग्रेन अथवा वेट अथवा बाना की ओर जाता है। ताना और बाना दो शब्द हैं हमारे पास। ये वाला हमारा ताना है और ये जो चल रहा है ये हमारा क्या है, बाना, यानी कि ये हमारा है वॉप यान जैसा कि आपके डायग्राम में दिया हुआ है, और ये हमारा क्या है, वेफ्ट यान जिसे हम कहते हैं फिलिंग यान या बाना, है ना। अतः बुने हुए कपड़े में लंबाई और चौड़ाई को किनारा और बाना कहा जाता है। देखिए अब हमने बात कर ली कि ये जो लंबाई और चौड़ाई है, ये जो एरिया है इसे हम कहेंगे किनारा यानी कि सेल्वेज। इससे ऊपर वाले को हम किनारा नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि जहाँ पर एक तो होगा हमारा ताना और बहुत सारे हमें बाने दिख रहे हैं यानी कि फिलिंग यान दिख रहा है, उसको हम क्या कहते हैं, किनारा यानी कि सेल्वेज कहते हैं। और ये जो हमारा एरिया है इसे हम क्या कहते हैं, ये जो पैरेलल चल रहा है ये हमारा वेफ्ट है यानी बाना है यानी कि फिलिंग यान है। जब आप कपड़ा खरीदते हैं तो आपने देखा होगा इसमें दो कटे हुए और दो आबद्ध किनारे होते हैं और ये जो आबद्ध किनारा है यही हमारा क्या है, सेल्वेज है। देखिए जब भी हम कपड़ा खरीदने जाते हैं तो आपने देखा होगा ये जो कपड़ा है, ठीक है, अब ये जो किनारे होते हैं ना ये वाले, इसे हम क्या कहते हैं, सेल्वेज कहते हैं, क्योंकि कोई भी जो कपड़ा होता है वो सबसे ज़्यादा मजबूत यहीं पर होता है किनारे की तरफ से। आप कोई भी कपड़ा उठाकर देखिए तो आप देखेंगे, मैं कच्चे कपड़े की बात कर रही हूँ, रेडीमेड वस्त्र की बात नहीं कर रही, ठीक है, जो हम सिलवाते हैं। तो सिलवाने से पहले जब आप कपड़े को देखेंगे तो यहाँ से वो एक अलग संरचना लिए हुए होता है ना, किनारों से उसकी मजबूती बिल्कुल अलग होती है, यानी वहाँ से वो अधिक मजबूत होता है किनारे की ओर कपड़ा। तो ये थी हमारी बुनाई। अगले वीडियो में हम बात करेंगे निटिंग की, फिर लेसिंग की और भी बहुत सारी चीज़ों की। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.